मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये shab e qadr का चौथा भाग है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह अज्जा वजल्ला उस पर दस रहमतें भेजता है। साल में कोई सी भी रात shab e qadr हो सकती है। shab e qadr के तय्युन में उलमाए किराम तजहुमुस्सलाम का काफ़ी इख्तिलाफ पाया जाता है। यहाँ तक कि बाज बुजुर्गों रहिमहुल्लाह ताला के नज़दीक shab e qadr पूरे साल में फिरती रहती है। मसलन फ़कीहुल उम्माह हज़रत सैयदुना अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हो का फरमान है, shab e qadr वही शख्स पा सकता है जो पूरे साल की रातों पर तवज्जो रखे। इस कौल की तायीद करते हुए इमामुल आरिफीन सैयदुना शेख मुहिउद्दीन इब्ने अरबी अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी फरमाते हैं कि मैंने शाबानुल मुअज्जम की पंद्रहवीं शब यानी shab e barat और एक बार शाबानुल मुअज्जम ही की उन्नीसवीं शब में shab e qadr पाई है। नीज़ रमजानुल मुबारक की तेरहवीं शब और अठारहवीं शब में भी देखी और मुख्तलिफ सालों में रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की हर ताक रात में इसे पाया है। मजीद फरमाते हैं, अगरचे ज़्यादातर shab e qadr रमजान शरीफ में ही पाई जाती है, ताहम मेरा तजुर्बा तो यही है कि यह पूरा साल घूमती रहती है, यानी हर साल के लिए इसकी कोई एक ही रात मखसूस नहीं है। इमाम आजम, इमाम शाफ़ी और साहिबैन के अकवाल। सैयदुना इमाम आजम अबू हनीफा रदियल्लाहु ताला अन्हो से इस बारे में दो कौल मनकूल हैं। laylatul qadr रमजानुल मुबारक ही में है, लेकिन कोई रात मुअय्यन फिक्स नहीं। सैयदुना इमाम आजम अबू हनीफा रदियल्लाहु ताला अन्हो का एक मशहूर कौल यह है कि laylatul qadr पूरा साल घूमती रहती है, कभी माहे रमजानुल मुबारक में होती है और कभी दूसरे महीनों में। यही कौल सैयदुना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, सैयदुना अब्दुल्लाह इब्ने मसूद और सैयदुना इकरमा रदियल्लाहु ताला अन्हो से भी मनकूल है। सैयदुना इमाम शाफ़ी अलैहि रहमतुल्लाहिल कारी के नज़दीक shab e qadr रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे में है और इसकी रात मुअय्यन फिक्स है, इसमें कियामत तक तब्दील नहीं होगी। सैयदुना इमाम अबू यूसुफ और सैयदुना इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नज़दीक laylatul qadr रमजानुल मुबारक ही में है, लेकिन कोई रात मुअय्यन फिक्स नहीं। और इनका एक कौल यह है कि रमजानुल मुबारक की आखिरी पंद्रह रातों में laylatul qadr होती है। shab e qadr बदलती रहती है। सैयदुना इमाम मालिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नज़दीक shab e qadr रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में होती है, मगर कोई एक रात मखसूस नहीं, हर साल इन ताक रातों में घूमती रहती है। यानी कभी इक्कीसवीं शब laylatul qadr हो जाती है तो कभी तेईसवीं, कभी पच्चीसवीं, तो कभी सत्ताईसवीं और कभी कभी उनतीसवीं शब भी shab e qadr हो जाया करती है।
शेख अबुल हसन शाजिली अलैहि रहमतुल्लाहिल वली और shab e qadr. सिलसिले कादिरिया शाजिलिया के अजीम पेशवा हज़रत सैयदुना शेख अबुल हसन शाजिली अलैहि रहमतुल्लाहिल वली फरमाते हैं, जब कभी इतवार या बुध को पहला रोज़ा हुआ तो उनतीसवीं शब, अगर पीर का पहला रोज़ा हुआ तो इक्कीसवीं शब, अगर पहला रोज़ा मंगल या जुमुआ को हुआ तो सत्ताईसवीं शब, अगर पहला रोज़ा जुमारात को हुआ तो पच्चीसवीं शब, और अगर पहला रोज़ा हफ्ते को हुआ तो मैंने तेईसवीं शब में shab e qadr को पाया। सत्ताईसवीं रात shab e qadr. अगरचे बुजुर्गाने दीन और मुफस्सिरीन व मुहद्दिसीन रहिमहुल्लाह ताला अजमईन का shab e qadr के तअय्युन में इख्तिलाफ है, ताहम भारी अक्सरियत की राय यही है कि हर साल माह रमजानुल मुबारक की सत्ताईसवीं शब ही shab e qadr है। सैयदुल अंसार सैयदुल कुर्रा हज़रत सैयदुना उबई इब्न काब रदियल्लाहु ताला अन्हु नज़दीक सत्ताईसवीं शब रमजान ही shab e qadr है। मुस्लिम शरीफ। हज़रत सैयदुना शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस देहलवी अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी भी फरमाते हैं कि shab e qadr रमजान शरीफ की सत्ताईसवीं रात होती है। अपने बयान की ताईद के लिए उन्होंने दो दलाइल बयान फरमाए हैं। laylatul qadr में नौ हुरूफ हैं और यह कलिमा सूरतुल कद्र में तीन मर्तबा है। इस तरह तीन को नौ से जर्ब देने से हासिले जर्ब सत्ताईस आता है, जो कि इस बात की तरफ इशारा करता है कि shab e qadr सत्ताईसवीं रात है। इस सूरह मुबारका में तीस कलिमात यानी तीस अल्फाज हैं। सत्ताईसवां कलिमा है जिसका मरकज laylatul qadr है। गोया अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नेक लोगों के लिए यह इशारा है कि रमजान शरीफ की सत्ताईसवीं shab e qadr होती है। तफसीर आजीजी। गोया shab e qadr हासिल कर ली। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीमून सुभान अल्लाही रब्बी सम्वातिस सबी व रब्बल अर्शील अज़ीम तीन मर्तबा पढ़ा तो उसने गोया shab e qadr हासिल कर ली। हो सके तो हर रात तीन बार यह दुआ पढ़ लेनी चाहिए। रिजाए इलाही अज्जवजल्ला के ख्वाहिशमंदो, हो सके तो सारा ही साल हर रात एहतिमाम के साथ कुछ न कुछ नेक अमल कर लेना चाहिए कि न जाने कब shab e qadr हो जाए। हर रात में दो फर्ज नमाजें आती हैं। दीगर नमाजों के साथ साथ मगरिब व इशा की नमाजों की जमात का भी खूब एहतिमाम होना चाहिए कि अगर shab e qadr में इन दोनों की जमात नसीब हो गई तो इंशा अल्लाह बेड़ा ही पार है। बल्कि इसी तरह पांचों नमाजों के साथ साथ रोजाना इशा व फजर की जमात की भी खुसूसियत के साथ आदत डाल लीजिए। दो फरामीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुलाहजा हूँ, जिसने इशा की नमाज बा जमात पढ़ी उसने गोया आधी रात कियाम किया, और जिसने फजर की नमाज बा जमात अदा की उसने गोया पूरी रात कियाम किया। मुस्लिम शरीफ। जिसने इशा की नमाज बा जमात पढ़ी तहकीक उसने laylatul qadr से अपना हिस्सा हासिल कर लिया। अल्लाह अज्जवजल्ला की रहमत के मुतलाशियों, अगर तमाम साल यही आदतें जमात रही तो shab e qadr में भी इन दोनों नमाजों की जमात इंशा अल्लाह नसीब हो जाएगी।
और रात भर सोने के बावजूद इंशा अल्लाह रोजाना की तरह shab e qadr में भी गोया सारी रात की इबादत करने वाले करार पाएंगे। shab e qadr ki dua। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदतुना आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत फरमाती हैं, मैंने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर मुझे shab e qadr का इल्म हो जाए तो क्या पढ़ूं? फरमाया, इस तरह दुआ मांगो, अल्लाहुम्मा इन्नक अफुवन करीमुन तुहिब्बुल अफवा फाफू अन्नी, यानी ए अल्लाह अज्ज़ वजल्ला, बेशक तू मुआफ फरमाने वाला है और मुआफ़ी देना पसंद करता है, लिहाजा मुझे मुआफ फरमा दे। तिर्मिजी। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, काश हम रोजाना रात यह दुआ कम अज कम एक बार ही पढ़ लिया करें कि कभी तो shab e qadr नसीब हो जाएगी। और सत्ताईसवीं शब में तो यह दुआ बारहा पढ़नी चाहिए। shab e qadr के नवाफिल। हज़रत सैयदना इस्माइल हक्की अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी तफसीर रूहुल बयान में यह रिवायत नकल करते हैं, जो shab e qadr में इखलासे नियत से नवाफिल पढ़ेगा उसके अगले पिछले गुनाह मुआफ हो जाएंगे। रूहुल बयान। सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब रमजानुल मुबारक के आखिरी दस दिन आते तो इबादत पर कमर बांध लेते, उनमें रातें जागा करते और अपने अहल को जगाया करते। इब्ने माजा। हज़रत सैयदना इस्माइल हक्की अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी नकल करते हैं कि बुजुर्गाने दीन रहिमहुल्लाह इस अशरे की हर रात में दो रकत नफल shab e qadr की नियत से पढ़ा करते थे। नीज़ बाज अकाबिर से मनकूल है कि जो हर रात दस आयात इस नियत से पढ़ ले तो इसकी बरकत और सवाब से महरूम न होगा। प्यारे इस्लामी भाइयों, यकीनन यह रात मंबई बरकात है। चुनांचे हज़रत सैयदना अनस बिन मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक बार जब माह रमजान शरीफ तशरीफ लाया तो हुजूर अनवर शाफ़े महशर मदीने के ताजवर बी इज़्ने रब्बे अकबर गैबों से बाखबर महबूबे दावर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास यह महीना आया है जिसमें एक रात ऐसी भी है जो हजार महीनों से बेहतर है। जो शख्स इस रात से महरूम रह गया गोया तमाम की तमाम भलाई से महरूम रह गया, और इसकी भलाई से महरूम नहीं रहता मगर वो शख्स जो हकीकतन महरूम है। इब्ने माजा। ए हमारे प्यारे प्यारे अल्लाह अज्ज़ वजल्ला, अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तुफैल हम गुनाहगारों को laylatul qadr की बरकतों से मालामाल कर और ज्यादा से ज्यादा अपनी इबादत की तौफीक मरहमत फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। laylatul qadr में मतलल फज्र हक मांग की इस्तिकामत पे लाखों सलाम। अल्लाह अज्ज़ वजल्ला की बारगाह में दुआ है कि इस साल इस माह मुबारक में हम सभी को shab e qadr नसीब हो जाए और हम सब shab e qadr के फैज़ो बरकात से मालामाल हो जाएं।
आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो को सवाब की नीयत से दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर कर दें ताकि कयामत तक सदकाए जारिया का सवाब आपको भी मिलता रहे और ये आपके और मेरे, हम सभी के निजात का जरिया बने। दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल nasim voice sarkhej को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह आपका और हमारा हामी व मददगार हो। अल्लाह हाफिज।